नमस्कार, मैं हूं कपिल और आप देख रहे हैं next nine news. rahul gandhi की अगर बात करी जाए तो जिस तरीके से वो लगातार pm modi पर हमला बोलते हुए नजर आ रहे हैं, उससे माना जा सकता है कि आने वाले दिनों में इस तरह की बयानबाजी जारी रहने वाली है। आपको बता दें कि कैम्ब्रिज के दौरे पर rahul gandhi पहुंचे थे और उन्होंने pm modi पर जमकर निशाना साधा था। हालांकि इसके जवाब में बीजेपी के कई नेताओं ने जवाबी हमला किया। अब एक बार फिर rahul gandhi ने हमला किया है और उन्होंने कहा है कि अगर बीजेपी की बात करी जाए तो जिस तरीके से लगातार तमाम नेता ये बोलते हैं कि कांग्रेस ने साठ सत्तर सालों में कुछ नहीं किया, ये जो भारतीय लोग हैं और उनके जो पूर्वज हैं यानी कि जो दादा दादी हैं उनका कहीं ना कहीं अपमान है, क्योंकि आप जब ये कह रहे हैं कि सत्तर साठ सालों में कुछ नहीं हुआ तो न सिर्फ कांग्रेस पर आप हमला बोल रहे हैं बल्कि उन तमाम लोगों पर हमला बोल रहे हैं जिन्होंने देश के लिए न सिर्फ बलिदान दिया बल्कि भारत के विकास में बहुत हद तक योगदान दिया है। उन्होंने बीजेपी और आर एस एस दोनों पर हमला बोला है। क्या कुछ उन्होंने कहा है उस पर एक बार चर्चा कर लेते हैं। आपको बता दें कि rahul gandhi की अगर बात करी जाए तो लगातार जो pm modi हैं, बीजेपी हैं, उन पर हमला बोल रहे हैं। लंदन में इंडियन जर्नलिस्ट एसोसिएशन के कार्यक्रम में बीजेपी के उन आरोपों पर उन्होंने पलटवार किया जिसमें ये कहा गया था कि rahul gandhi ने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के में दिए गए अपने बयान के दौरान भारत को बदनाम किया है। इतना ही नहीं, इस दौरान उन्होंने अपनी भारत जोड़ो यात्रा की तुलना तीन दशक पुरानी बीजेपी की रथ यात्रा से की। उन्होंने कहा कि बीजेपी की रथ यात्रा थी, लेकिन एक अंतर है, उस यात्रा का केंद्र एक रथ था जो राजा का प्रतीक है। हमारा जो रथ है वो लोगों को जुटाने का काम कर रहा है और लोगों को गले भी लगा रहा है। राहुल ने कहा कि आर एस एस और बीजेपी को हराने की जरूरत लोगों के मन में गहराई तक पहुंच गई है और भारत जोड़ो यात्रा के दौरान कई दृष्टिकोण देखे गए थे। इस यात्रा में बहुत अंडर करंट था। उन्होंने कहा कि हम संस्थागत ढांचे से लड़ रहे हैं। आर एस एस और बीजेपी ने उन संस्थाओं जिन जांच एजेंसियों की बात वो कर रहे थे उन्हें कब्जे में ले लिया है जिन्हें तटस्थ रहना चाहिए। यानी कि जिस तरीके से बीजेपी जो है अगर कोई भी नेता उनके खिलाफ बोलता है या फिर पार्टी विशेष इस तरह का कदम उठाती हुई नजर आती है तो सी बी आई और ई डी का शिकंजा जो है वो उन पर कसता हुआ नजर आता है। हमने शरद पवार को भी देखा जिस तरीके से दो हज़ार उन्नीस में उन्होंने बयान दिया था, उसके बाद ई डी की कार्रवाई की गई। हमने उद्धव ठाकरे के साथ क्या हुआ वो देखा, हमने मनीष सिसोदिया के साथ क्या हो रहा है वो भी देखा और हमने कांग्रेस के तमाम नेताओं के साथ जिसमें पवन खेड़ा शामिल हैं क्या होता है वो भी देखा। तो साफ तौर पर यह कहा जा सकता है कि बीजेपी <clears throat> जांच एजेंसियों का गलत इस्तेमाल कर रही है। इस तरह के जो आरोप तमाम नेता लगा लगा रहे हैं वो शायद सच हो सकते हैं, लेकिन जिस तरीके से rahul gandhi ने बीजेपी पर हम अब हमला बोला है, जवाबी कार्रवाई की है, अब ये देखने वाली बात होगी कि भारत आने के बाद क्या इसी तरह की जुबानी जंग जारी रहेगी या फिर इसमें नरमी आते हुए हमें दिखाई देगी। फिलहाल इस खास पेशकश में इतना ही, लेकिन आप क्या सोचते हैं rahul gandhi के बारे में, उनके बदले अंदाज के बारे में कमेंट करके जरूर बताइएगा। नमस्कार।